तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल की एक बिल्कुली नए वीडियो के अंदर जहाँ आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने चाहरे हैं मार्वल वटिफ के 10 सबसे पाउरफुल करेक्टर्स के बारे में मार्वल वटिफ के अब तक 2 सीजन्स आ चुके हैं जिनके अंदर अब तक हमें धेरों नए उनिवर्सिस देख चुके हैं और उनी उनिवर्सिस में दिख हैं बहुत सारे नए-नए क्यारक्टर्स भी So इसलिए आई आज की इस वीडियो कें अंदर हम इसी बारे में डीटेल से बात करते हैं और what if series में दिखने वाले 10 सबसे powerful characters की बात करते हैं तो ये वीडियो बहुती कमाल के उने वाली है इसलिए आप सभी इसे पूर एंट दक जरूर देखें और अगर आप में से कोई हमारे चैनल पर पहली बार आ गया हो करके उन सारी विडियोस को देख सकते हैं आई होप आपको वो सारी वीडियो diseases बहुत पसंदाबंवा आंगी और हाँ अगर आप वीडियो फश्कु को लाइक और कमेंट भी ज़रूर करें तो आईए अब हम बिना किसी देरी के आज कि इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं मार्वल वटिफ के सबसे पाउरफुल करेक्टर्स के बारे में नमबर टैन कैप्टन कार्टर तो मार्गरेट ऐलीजाबेद कार्टर यानि की पैगी कार्टर में एक शीर्ड एजेंट होती है जो कि स्टीव रोजर्स के सूपर सोलजर बनने के बाद उसके कई सारे मिशाइस पो उसका साथ देती है लेकिन अगर हम बात करें मार्वल वटिफ यूनिवर्स की तो वटिफ सीरिस के अंदर कैप्टन कार्टर एक ऐसे यूनिवर्स से बि बहुत जादा पाउर्फुल है लेकिन तब भी कैप्टन कार्टर इस लिस्ट के अंदर अपनी जगह इसलिए डिजर्व करती है क्योंकि वटिफ सीरिस के अंदर उसने कुछ ऐसे काम भी किये हैं जो कि उसकी फिजिकल स्ट्रेंड से भी ब्यॉंड थे जैसे कि अपने यु के साथ मिलकर इस्ट्रेंज सुप्रिम जैसे मोस्ट पाउर्फुल करेक्टर का भी सामना कर चुकी है सो इसलिए अब इतने जादा बैटल एक्स्पिरियंस के बाद कैप्टन कार्टर इतनी जादा कैपेबल बन चुकी है कि इसके दम पर वो आगे भी इसी तरह से कई सारे म इसलिए वो शैंक्ची की मदर तो नहीं बनती बट फिर भी वो अपने यूनिवर्स में टालो से बिलॉंग करती है वट इफ के इसी एपिसोड के अंदर हमें पता लगता है कि टालो बेसिकली एक ऐसी जगाए जो की दुनिया का बॉर्डर एरिया है और जो भी लोग यहां से शू वैन्वू का राती है बल्कि वो टैनरिंग्स को भी अपने कंट्रोल में कर लेती है और इसी तरह से वट इफ के इसी एपिसोड के अंदर जब जी आंगली हेला को ट्रेंड करती है तब उसकी ट्रेनिंग के बाद ही हेला फिजिकल इतनी जाधा पौरफल बन जाती ह कि वो अपने फादर ओडिन को भी टक कर दे पाती है और इसी लिए यही सारी बाते यह साबित करती है कि जी आंगली कितनी जाधा पौरफल करेक्टर है नंबर 8 वट इफ स्टारलोड तो जब तो हमने स्टारलोड को सिर्फ MCU में देखा था तब तब तक हमें से जाधा तर लोगों सिर्फ यही लगता था कि यह स्टारलोड ना सिर्फ आदा सेलेस्टेल है बलकि दिमाग से आदा पैदल भी है और इसे लिए ना तो इसके सब्सक्राइब कर दिया जिसके बाद जाकर हम एक ऐसा स्टार लोड दिखा जो कि अकेले पूरे प्लैनेट तक को तबहा करने की ताकत रखता था यह स्टार लोड अकेले एवेंजर्स की पूरी टीम को धेर कर देता है और सिर्फ यह नहीं बलकि इसके आगे जब इसका फाद है यह तो हम सब जानते हैं और वो इसी लिए क्योंकि मौत की देवी जैसी में अपेर हुई थी वैसी अपने आने के साथ ही इसने थार का म्योनिर तोड़ा एसगार जाकर वारियर 3 को तोड़ा और जब थार उससे लड़ने आया तो उसने थार को भी तोड़ा और जब थार जादर ओडिन को भी हरा चुकी है जोकि mcu के अंदर हैला कभी नहीं कर पाई थी और क्योंकि ओडिन को हराना स्टिल एक बहुत भी बड़ा फीट है इसलिए हम यह क्लियर ली कह सकते हैं कि यह वाइट है थार थैनोस और इवन ओडिन जैसे ओल्फादर से भी कई ज़्याद लेकिन तब भी यहां हम बात करें Zombie Skylid विच की यानि की एक ऐसी Skylid विच जो की Zombie होती है और इसलिए Zombie Skylid विच ना सिर्फ एनरजी मनिपलेशन, Reality Rapping, Telepathy, Telekinesis और Mind Control जासे काम कर सकती है बलकि अब Zombie बनने की वज़़ए से यह Skylid विच वर्चूली इमोटल भी है विच में इस नॉर्मल कंडिशन के अंदर इसे मार पाना almost impossible सी बात है एंड देट्स वाइज जॉंबी स्कालेड वेच इतनी जाधा पॉर्फुल है कि वो मार्वल वटिफ के जाधा तर केरेक्टर्स को अकेले खतम कर सकती है तो अब जिस हल्क की हम बात कर रहे हैं उसका स्क्रीन टाइम वटिफ के अंदर सबसे कम था लेगिने तरह छोटे स्क्रीन टाइम के बावजूद भी उसने सबसे बड़ा इंपक्ट डाला है असल में ये हल्क हमें दिखा था वटिफ सीजन टू के फिनाल एपिसोड के अंदर और अगर इसके अपीरेंस और यूमर्स की माने तो हल्क के इस वर्जिन के पास हल्क की पावर्स के साथ साथ थौर की पावर्स और यहां तक की हला की पावर्स भी है और इसके साथ ही क्योंकि इसकी बोड़ी की गामा रेडिशन बहुत ही जादा हाई है इसलिए हम इसे देखकर ये भी समझ सकते हैं कि हलका ये वर्जिन अपनी पावर्ज की पीक पर जा चुका है इनके साथ ही इसके पास एक पावर्फुल सौड भी है जिसे फिनाल मोंगर तो वैसे तो बैसिक ब्लेक पैंथर जतना पावर्फुल एंफट, यानी कि वट इफ में बैट किलमोंगर जो कि सारे इनफिनिटी when और बेंगर कि जाने के बाद वो बनता है इन्फिनीटी किल्मोंगर और अगर इसकी पावर्स की बात की जाये तो ये किल्मॉंगर भी लगबक उतनाई पावरफुल है जितना मावफुल हमें इंफिनीटी अल्ट Background दिखाए गये और और इसके साथ ही जब ये वटिफ सीजन 2 के फिनाले में अपियर होता है तो वहाँ पर भी हमने इसाफ दिखा था कि ये अपने सिर्फ एक स्नैप से ही थैनोस जैसे पाउरफुल बिंग को भी धूल बना देता है जो कि स्टेल इसकी पावर्स को शो करती है नंबर 3 है नंबर 2 तो सीजन 2 के अपिसोड जबन होगा प्पर जावरेगा टू को कोई जानता भी नी था क्यूंकि ना तो एक केरक्टर कभी leaving कि एंपछी है और ना यह Marvel Comics के अंदर एक्जिस्ट करती है लेकिन छेटे एपिसोड में जैसी इसके एंट्री हुई वैसी अपनी पावर से इसने सभी को शॉक कर दिया और उससे भी बड़ा धमाकर तो तब हुआ जब यह कहोरी हमें वट इफ सीजन 2 के फिनाले में दिखी क्योंकि वहीं पर हमें पर बीजिसे काभरी ने इनरे इन्रियलेटी कितनी पारफ बिड़ती हैं जो कि स्टेंस्ट कर्येइन स्परीम को चक्मा दे कि निकलने में काम याबूई थी और इसके साथ ही जब वो क्याप्टैन कार्टर के साथ मिलकर स्थेंस्ट क्योक्तिन स्प्राब आप ने में एक सेकिंड पहले मल्टी वर्स के सबसे पाउर्फुल बिंक्स में गिना जाता था वो अगले इपल एक आम सा सूपर हेरो बन करें गया एंड इसलिए अगर देखा जाएं तो अभी तक पूरे मार्वल वटिफ के अंदर शायद ही ऐसा कोई क्यरक्टर होगा जो कि कहोरी से ज जो इनी किया हैं कि वाचर इन रियालेटि कितना जादा पाउर्फुल एंड इसके ऊपर वाचर ने हमेशा से ही अपने आपको सभी उनिवर्सिय से अलग रखाएं तो चलिए अब बात करते हैं नंबर वन की नंबर वन स्ट्रेंज सुप्रीम तो इस बात में कोई डाउट ओर इन दोनों कई एक पोकेटर मचार पावर्स नहीं機ृद्स नहीं सब्सक्राइब से चाहर Shapum और यहां तक कि अगर 시जन 2 के फिनाले के लिए अगर स्टेन कारटर और काहरी दोनों कई खतम कर सकता था लेगन क्रिस्टीन को बचाने के लिए उसके बस और कोई भी option नहीं था इसलिए उसने अंत में अपनी खुद की कुर्बानी दे दी लेगिन ये बात बिल्कुल सच है कि अगर स्ट्रेंज सुप्रीम चाहता तो उसे मारना तो दूर बलकी कोई हराबी नहीं पाता एंड इसलिए खतम होने के बाद भी स्ट्रेंज सुप्रीम बिना किस कर दिया तो आप उसका नाम भी हमें कमेट्स में बता सकते हैं यानि कि कोई ऐसा क्यरेक्टर जो की इतना पाउरफुल था जो कि इस लिस्ट में जगा बना सकता था अगर आपको पता हो तो कमेट्स जरूर करना और हाँ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप सभी क करते हैं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें चैनल को आप स्ब County तो अब के सब्सक्राइब करें वीडियो शेर करना चाने और आप सभी इसी तरह से में दिक तब आप